शिवार शिवाम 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 जटाकवी गलजलप्रवाह पावितस्तले गलेव लंब लंब लंबितां भुजंगतूंग मालिकां दमड़ दमड़ ओम सर्वे विवन्तु सुखिना सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्रानी पश्यंतु मा कश्यतु भाग पवी ये स्पिच्वल प्रोड़क्स आपको शिवागो डाट कॉम पे ऑथन्तिक और चैनियून मिलेंगे नमस्कर आप सबका हमारे चैनल श्रीमद होम रेमेडीज पर स्वागत है इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहे हैं कि जो चमगादर होते हैं ये चमगादर में उन्हीं की बात कर रहा हूं जो आज कल काफी फेमस है वाइरस फैलाने के वज़े से तो ये पेड़ पर हमेंसा उल्टा क्यों रटकते रहते हैं देखे चमगादर आकास में उड़ने वाला एक अस्थनधारी प्रानी है जो कि पूरी तरह से निशाचर होता है और पेड़ू की डाली या एंधरी गुफाओं में उल्टा रटके रहते हैं तो कोई नो कोई कारण तो होगा वज्ञान क्यों क्यों माने तो ये दस करोड़ों साल पहले यानिकि डाइनसोर के समाने में भी धर्थी पर रहा करते थे और आज भी इनकी मौजूद की धर्थी पर है जो कि अपने आप में वाकाई अनोखी बात है तो कारण है कि ये उल्टा क्यों लटके रहते हैं देखे उल्टा होने से ये बड़ी आसानी से उड़ान भर सकते हैं एक तो ये कारण है उल्टा लड़कते हैं क्योंकि उल्टे लटके रहने से वे बड़ी आसानी से उड़ान भर लेते हैं वहीं इनके जो पंक हैं वो उड़ने में इनका जादा साथ नहीं देते हैं और यही पक्षियों की तरह चमगादर जमीन से उड़ान भड़ने में सक्षम नहीं होता है क्योंकि उनके पंक्य उतने उठान देते नहीं है जितने उड़ने के लिए उन्हें जरूरत होती है इसके अलावा उनके जो पिछले पैर हैं वो छोटे और पूरी तरह से विक्सित नहीं होता है चमगादरो की सबसे बड़ी गुफा टेक्सास में है जहां करीब दो कड़ो चमगादर रहते हैं और ये छोटी से छोटी हरक्त को भी बड़ी ही आसानी से सुन सकते हैं तो इनके जो छोटे पैर हैं ये पूरी तरह से विक्सित नहीं होते हैं जिसकी वज़े से वो दोड़ कर गती पकड़ने में सक्षम नहीं रह पाते हैं तो यही वज़े है कि हमेशा उटे लटके रहते हैं इनके दिल की गती जो है वो सोते समय अठारा बार प्रती मिनट होती है वहीं जाकते हुए इनके दिल की गती आठ सो असी तक पहुच जाती है तो एक सवाल हमेशा मन में आता है कि भाई यो वूटा लटके रहे तो गिरते क्यों नहीं है उसका कारण है कि इनके पैरों की नसे इस तरह से बेवस्थित होती है कि इनका वजन ही इनके पंजों को मजबूती के साथ पकड़ने में मदद करता है यही सबसे बड़ा कारण है तो धन्यवाद आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंटे दीजिए धन्यवाद